नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका StudyWithAMC चैनल पे। दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है railway group d भर्ती को लेकर। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यह जो प्रकाशन की गई है इस नोटिफिकेशन की, वह 10 फरवरी 2018 को की गई है और जो फॉर्म भरने का अंतिम तिथि है वह है 12 मार्च 2018, यानी कि 12/3/2018 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जो इसकी परीक्षा होगी वह संभावित है अप्रैल तथा मई में, जो कि कंप्यूटर आधारित होगी। चलिए और आगे देखते हैं इसमें क्या-क्या दिया गया है। तो आयु इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं, आयु 18 से 31 वर्ष है। बाकी जिन्हें आयु में छूट मिलते हैं उनके लिए वो लागू होंगे। बाकी सामान्य के लिए 18 से 31 वर्ष हैं। परीक्षा के चरण, तो कंप्यूटर आधारित परीक्षा ली जाएगी। कंप्यूटर आधारित परीक्षा में उत्तीर्ण उम्मीदवारों को शारीरिक दक्षता परीक्षण उत्तीर्ण करना होगा। इसमें निगेटिव मार्किंग भी होंगे। कंप्यूटर आधारित परीक्षा में गलत उत्तरों के लिए नेगेटिव मार्किंग की जाएगी। प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंकों में से एक अंक काट लिए जाएंगे प्रत्येक 3 गलती पे। बाकी परीक्षा हॉल के अंदर मोबाइल, ये सब तो आप लोग जानते ही हैं। चलिए और आगे देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। जो मेन इसमें इम्पोर्टेंट बात ये है और कि रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा भर्ती की प्रक्रिया पूरी होने तक जो भी आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी इसमें देंगे उसे अपने पास सुरक्षित रखना है, क्योंकि जितने भी सूचनाएं आएंगी वो आपको ईमेल और मैसेज के माध्यम से ही प्राप्त होगी। तो जो भी आप मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दें उस पर अपना ध्यान रखें कि आपके पास वो हमेशा चालू रहे। जो कहाँ पे कितना सीट है ये सब आप देख सकते हैं, आपको कहाँ अप्लाई करना है। बाकी चलिए हम आगे देखते हैं। इसमें काफ़ी पोस्ट के लिए आपके पास यहाँ पे मेडिकल भी दिया हुआ, मेडिकल जांच के लिए कि ये सब आपके पास इतना होना चाहिए। चलिए और आगे देखते हैं इसमें मुख्य बातें क्या है। तो आयु सीमा जैसा कि मैंने आपको बतलाया कि 18 से 31 वर्ष, बाकी अनुसूचित जाति जनजाति के उम्मीदवार 5 वर्ष की छूट जो इसमें दिए जाते हैं वह सभी दिए जाएंगे।
शैक्षणिक योग्यता, काफ़ी लोगों के मन में यह सवाल था कि क्या आईटीआई जो किए हैं सिर्फ वही ये group d भर सकते हैं या जो सिर्फ मैट्रिक है वो अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं। तो चलिए वो भी क्लियर कर ही देते हैं। यहाँ जो शैक्षणिक योग्यता आप देख रहे हैं इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि केंद्रीय रोजगार सूचना में अधिसूचित पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत करने की अंतिम तिथि तक मान्यता प्राप्त बोर्ड या एनसीवीटी, एससीवीटी से प्राप्त शैक्षणिक या तकनीकी योग्यता उम्मीदवार के पास होनी चाहिए। प्रत्येक पद के संबंध में निर्धारित योग्यता नीचे दिया हुआ है, चलिए उसे भी देख लेते हैं। पर मैं आपको बता दूं कि इसमें आईटीआई यदि आप किए हैं तो आप आईटीआई वाले पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और यदि आप आईटीआई नहीं किए हैं तो आप बिना आईटीआई वाले पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आप कौन-कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं यदि आपके पास आईटीआई नहीं है। चलिए साथ ही साथ ये भी देख ही लेते हैं कंप्यूटर आधारित जो परीक्षा होगा इसका सिलेबस क्या है। तो सिलेबस आप देख सकते हैं, टोटल नब्बे मिनट दिए जाएंगे आपको एक सौ प्रश्नों के लिए। प्रश्न कुछ इस तरह से रहेंगे: गणित से संख्या पद्धति, बोर्ड मास, दशमलव भिन्न, लघुत्तम समावर्तक, महत्तम समावर्तक, अनुपात एवं समानुपात, प्रतिशत, मेंसुरेशन, समय और कार्य, समय और दूरी, साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज, लाभ और हानि, बीजगणित, ज्यामिति और त्रिकोणमिति, प्रारंभिक सांख्यिकी, वर्गमूल, आयु की गणना, कैलेंडर और घड़ी और टंकी, इन्हीं सबसे मैथ से प्रश्न होंगे। समान बुद्धिमत्ता और तर्कशक्ति, रीजनिंग, रीजनिंग से प्रश्न होंगे और समान विज्ञान स्तर के पाठ्यक्रम के भौतिकी, रसायन विज्ञान तथा जैविक विज्ञान शामिल होंगे। बाकी करंट अफेयर्स, खेलकूद, संस्कृति, इनसे भी जुड़े प्रश्न होंगे। चलिए अब शारीरिक जो जांच होगी परीक्षा के बाद वो क्या है। तो पुरुष उम्मीदवारों के लिए 35 किलोग्राम का वजन को उठाकर दो मिनट में एक अवसर में वजन को नीचे गिराए बिना 100 मीटर तक ले जाना होगा तथा 1000 मीटर की दूरी को 4 मिनट 15 सेकंड में एक ही अवसर में दौड़ना चाहिए। और महिलाओं के लिए 20 किलोग्राम का वजन उठाकर दो मिनट में एक ही अवसर में वजन को नीचे गिराए बिना 100 मीटर तक ले जाना चाहिए तथा 1000 मीटर की दूरी को 5 मिनट 40 सेकंड में एक ही अवसर में दौड़ना होगा। चलिए अब देख लेते हैं सबसे पहले कि किस पोस्ट के लिए आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं और किस पोस्ट के लिए बिना आईटीआई वाले अप्लाई कर सकते हैं।
जैसे काफ़ी लोग ये भी सवाल पूछते हैं कि हिंदी में प्रश्न आते हैं या इंग्लिश में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस लैंग्वेज में आप एग्ज़ाम देना चाहें उस लैंग्वेज को आप सिलेक्ट कर सकते हैं फॉर्म अप्लाई करते समय। यहाँ पे सभी लैंग्वेज अवेलेबल है, हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और भी गुजराती, मराठी, पंजाबी, जो लैंग्वेज आपका है वो लैंग्वेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं एग्ज़ाम के लिए। तो आप देख सकते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता, पद का नाम, विभाग, ये सभी इसमें दिया हुआ है, चिकित्सा मानक, सब कुछ कि इस, इस ये सभी पोस्ट के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो हेल्पर या electrical workshop, helper electrical, SC, ये सभी मतलब जो पोस्ट हैं इसके लिए दसवीं उत्तीर्ण एवं एनसीवीटी द्वारा प्रदान राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप प्रमाण पत्र होना चाहिए या दसवीं उत्तीर्ण एवं एनसीवीटी या एससीवीटी द्वारा प्राधिकृत संस्थाओं से आईटीआई होना जरूरी है। ये जितने पोस्ट यहाँ तक आपको दिख रहे हैं तेईस तक, इसके लिए आईटीआई या जो अप्रेंटिस किए हैं सिर्फ वही अप्लाई कर सकते हैं। बाकी चलिए देखते हैं टेंथ जो पास हैं वो कौन-कौन से पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जो टेंथ पास हैं वह हेल्पर या मेडिकल, हॉस्पिटल अटेंडेंट, सहायक, पॉइंट्समैन, गेटमैन, पोर्टर, हमाल, स्वीपर कम पोर्टर, इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें दिया हुआ है दसवीं उत्तीर्ण या एनसीवीटी, एससीवीटी द्वारा प्राधिकृत संस्थाओं से आईटीआई या समतुल्य एनसीवीटी द्वारा राष्ट्रीय अप्रेंटिसशिप प्रमाण पत्र, यानी कि इनमें से कोई भी क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। तो जो टेंथ पास हैं वो ये सब अप्लाई कर सकते हैं। बाकी ये सभी पोस्ट के लिए कहाँ कितने सीट हैं वो आप देख सकते हैं, कहाँ आपको अप्लाई करना है यह सब आप देख सकते हैं। आवेदन शुल्क जैसा कि आप देख सकते हैं पाँच सौ रुपये सामान्य और ओबीसी के लिए है, बाकी और सभी कैटेगरी के लिए दो सौ पचास रुपये है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि जब इससे पहले group d आई थी लगभग शायद शायद तेरह या चौदह में, तो उस समय मात्र इसमें चालीस रुपये का आईपीओ लग रहा था, पर इस बार काफ़ी महंगा हो गया है ये फॉर्म। पाँच सौ रुपये जनरल और ओबीसी के लिए, बाकी अदर के लिए दो सौ पचास रुपये है। तो बस कुछ इसी तरह नोटिफिकेशन है, बाकी आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बाकी आपके मन में हो कोई इससे जुड़ी सवाल तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।